हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों IREL India limited की तरफ से। Government of India undertaking company है, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं अलग अलग पोजीशंस के लिए। Notification इनकी तरफ से जारी करा गया है, जिसमें कि 100 के करीब टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है, जिनके लिए आपको आवेदन करना है। ऑनलाइन मोड से आवेदन करना है, किसी और मेथड का इस्तेमाल मत करिएगा। Graduate Trainee फाइनेंस की रिक्रूटमेंट है, Graduate Trainee एचआर की है, डिप्लोमा ट्रेनी की रिक्रूटमेंट है, जूनियर सुपरवाइजर की रिक्रूटमेंट है, पर्सनल सेक्रेटरी की रिक्रूटमेंट है, इसके अलावा ट्रेड्समैन ट्रेनी की रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि आईटीआई वाले एलिजिबल हैं। तो डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसके पूरे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। उससे पहले बता देता हूं कि यहाँ पे ग्रेजुएशन वाले एलिजिबल हैं, मास्टर्स वाले एलिजिबल है, डिप्लोमा वाले एलिजिबल है, आईटीआई वाले एलिजिबल हैं। तो अगर आपने कोई क्वालिफिकेशन इनमें से ले रखी है तो आपके लिए मौका है, आप ज़रूर आवेदन कीजिएगा इस रिक्रूटमेंट के लिए। बाकी S C, S T, female candidate, physically handicap, female के बारे में श्योर नहीं हूँ, अभी हम लोग Notification में देखेंगे, उनको फीस देने की जरूरत नहीं है, बिना फीस के अप्लाई कर सकते हैं। तो डिटेल में बात करने वाले हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। ये है दोस्तों Notification जो कि जारी करा गया है IREL India Limited की तरफ से। Department of atomic energy, government of India undertaking ये कंपनी है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो 17/6 से आवेदन शुरू हैं, 7 जुलाई तक चलेंगे, इसी के बीच में आपको अप्लाई करना है। इसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे किस किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज है, तो Graduate Trainee के लिए 7 वैकेंसीज है, Graduate Trainee एचआर के लिए 5 वैकेंसी है, डिप्लोमा ट्रेनी टेक्निकल के लिए 19 वैकेंसीज हैं, जूनियर सुपरवाइजर के लिए 3 वैकेंसी है, पर्सनल सेक्रेटरी के लिए 2 वैकेंसी है। इसके अलावा ट्रेड्समैन ट्रेनी आईटीआई वालों के लिए यहाँ पे जो है वो 28 वैकेंसी है, और इसके अलावा फिटर इलेक्ट्रीशियन के लिए 14, फिटर इलेक्ट्रीशियन के लिए 14, ये जो है वो 2 है, PC7 और PC8, दोनों में 14 14 वैकेंसीज है, जिसके लिए आपको आवेदन करना है। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे पहले Graduate Trainee फाइनेंस के लिए, डिप्लोमा ट्रेनी और ये जो Graduate Trainee एचआर है, इसके लिए दोस्तों आपको जो सैलरी मिलेगी thirty three thousand seven hundred fifty plus जो है आपका एच आर ए जो है उनकी तरफ से दिया जाएगा। 18 से लेकर 26 साल तक आपकी एज है, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जूनियर सुपरवाइजर राजभाषा के लिए यहाँ पे जो है वो सैलरी आप यहाँ पे देख सकते हैं, 30 ईयर जो है मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है, और पर्सनल सेक्रेटरी के लिए भी सेम क्राइटेरिया, सेम जो है वो एज रखी गई है। इसके अलावा दोस्तों ट्रेड्समैन ट्रेनिंग के लिए आपको यहाँ पे 35 ईयर जो है वो देखने को मिलेगी मैक्सिमम एज लिमिट, 18 से कम और 35 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसे कि पहले मिलती आई है, और यहाँ पे आपको सैलरी जो है वो 21 थाउजेंड जो है वो मिलेगी। बात करें दोस्तों क्वालिफिकेशन की तो Graduate Trainee फाइनेंस के लिए आपने सीए कर रखी है, सिक्सटी परसेंट के साथ आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। Graduate Trainee एचआर के लिए अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन कर रखी है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा ट्रेनी टेक्निकल के लिए तीन साल का डिप्लोमा आपने कर रखा है, माइनिंग में, केमिकल में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, सिविल में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग कर रखी है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कोई भी क्वालिफिकेशन आपने डिस्टेंस में जो है वो नहीं करी होनी चाहिए, फुल टाइम कॉलेज में जाके आपने अपनी स्टडी कंप्लीट करी है तो ही आप एलिजिबल हैं। जूनियर सुपरवाइजर राजभाषा के लिए आपने मास्टर डिग्री कर रखी है हिंदी में, साथ में इंग्लिश जो है कंपलसरी या इलेक्टिव सब्जेक्ट है आपका, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। साथ में एक साल का आपके पास जो है वो वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन का या हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन का, तो आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जो है वो पर्सनल सेक्रेटरी की है, जिसमें आपने ग्रेजुएशन कर रखी है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, इंग्लिश उसमें एक जो है वो कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए, साथ में टाइपिंग स्पीड आपकी जो है वो फोर्टी वर्ड पर मिनट की है और साथ में आप नॉलेज रखते हैं कंप्यूटर की, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ भी बात ख़त्म नहीं होती है, इसके साथ भी आपको एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए, अगर है आपके पास तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ट्रेड्समैन ट्रेनिंग आईटीआई के लिए अगर आप अप्लाई करने वाले हैं, फिटर, इलेक्ट्रीशियन और इंस्ट्रूमेंटेशन में अगर आपने आईटीआई कर रखी है, साथ में आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है रिलेवेंट ट्रेड का, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट के लिए भी एसएससी पास हैं, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, या आपने टेन प्लस टू साइंस कर रखी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा भी जो है आपके पास एक्सपीरियंस दो साल का होना चाहिए तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे। तो ये दोस्तों था क्राइटेरिया जो है वो क्वालिफिकेशन। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो मोड ऑफ सिलेक्शन आपका रहेगा रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा, trade test, computer proficiency test और इसी के माध्यम से सिलेक्शन होने वाली है। नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों सब्जेक्ट्स की बात करें तो अलग अलग पोजीशन के लिए अलग अलग सब्जेक्ट यहाँ पे दिए गए हैं। Graduate trainee, graduate trainee HR, junior supervisor, personal secretary के लिए यहाँ पे जो है वो सब्जेक्ट नॉलेज का 50 मार्क का आपका पेपर होगा। इसके साथ general knowledge, numerical ability, reasoning ability, general English, ये सारे सब्जेक्ट आएंगे। इसके अलावा डिप्लोमा ट्रेनिंग टेक्निकल के लिए भी जो है वो सेक्शन ए में यहाँ पे पेपर होने वाला आपका सब्जेक्ट नॉलेज, और इसके अलावा जो है वो सेक्शन बी में आपको जो है वो स्पेसिफिक डिसिप्लिन से रिलेटेड नॉलेज आपकी जो है वो देखी जाएगी। इसके अलावा जो पेपर टू होगा वो सेम ही general knowledge, numerical ability, reasoning ability, general English ये होने वाला है। और सभी में जो है ये सब्जेक्ट जो है वो मैंडेटरी है। इसके अलावा सब्जेक्ट नॉलेज भी होनी चाहिए तो आप अप्लाई कर पाएंगे। नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं रखी गई है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे सेंटर्स की बात करें तो graduate trainee, graduate trainee HR, diploma trainee के लिए, जूनियर सुपरवाइजर और पर्सनल सेक्रेटरी के लिए मुंबई, पुणे, इसके अलावा कोची, भुवनेश्वर, कटक में आपकी जो है वो हो सकता है एग्जामिनेशन। और बाकी ट्रेड्समैन ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे चेन्नई, मदुरई, कटक, भुवनेश्वर में जो है आपका एग्ज़ाम होगा। इसके अलावा ये जो है क्राइटेरिया उन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप चाहें तो खुद भी आके रीड कर सकते हैं। लिंक Notification का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारी वेबसाइट पर, वहाँ पे जाके आप सारी जानकारी रीड कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस की, तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो सभी पोस्ट के लिए सेम रखी गई है। 472 रुपीज़ फीस आपको पे करनी है। और अगर आप जो है वो आते हैं एस सी एस टी जो है वो वुमेन कैंडिडेट हैं आप, पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, इकोनॉमिकली जो है वो वीक हैं आप, तो आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। ई एस एम जो है, माफ़ कीजिएगा, एक्स सर्विसमैन के लिए है ये, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए नहीं है। बाकी सभी को जो है वो 472 रुपीज़ फीस जो है वो ऑनलाइन मोड से पे करनी पड़ेगी। अप्लाई आपको दोस्तों ऑनलाइन मोड से करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा। वहाँ पे सारी जानकारी उपलब्ध है, वहाँ पे जाके आप सब कुछ रीड करिए। उसके बाद आपको लगता है आप एलिजिबल हैं तो आप ज़रूर इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी, वीडियो में कुछ अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और आने वाले टाइम में बहुत सारी ऐसी Job Update जो है वो आने वाली है, उनकी Notification आप तक पहुंच जाए, इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ज़रूरी है। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।